स्पॉटलाइट कार्यक्रम की अगली कड़ी में हम बात करेंगे SHRI BHAGWAN JAIN जी से, जो एसएस जैन सभा सेक्टर पाँच रोहिणी के महासचिव हैं और साथ ही भारतीय जनता पार्टी उत्तर पश्चिमी जिला के स्वच्छता अभियान प्रकल्प के संयोजक भी हैं। श्री भगवान जी, स्टूडियो में आने के लिए आपका बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you.
आप एसएस जैन सभा से जुड़े हुए हैं और जैन समाज जो है वो समाज सेवा में बहुत अग्रणी है। अब तक एसएस जैन सब जैन सभा की उपलब्धियां क्या रही और क्या काम किया है?
ऐसा है कि जो हमारी ऐसा जैन सभा सेक्टर पाँच छः की जैन स्थानक है जैन मंदिर के साथ में, तो उसमें हमारा 2002 में पहली बार बिल्डिंग बनी थी।
जी,
उसके बाद रेगुलर हर साल साधु संतों का चातुर्मास होता है।
जी।
चातुर्मास जो हमारे जैन मुनि साध्वी होती हैं वो कोई किसी विशेष जाति से नहीं है, वो सबके जैन मुनि होते हैं।
जी,
वो एक जैन सिद्धांत की बातें बताते हैं।
ठीक,
उसमें कोई भी किसी भी जाति का किसी भी धर्म का साधु संतों के दर्शनों के लिए आते हैं। जब हमारा चार महीने का साल में एक बार चातुर्मास होता है तो गुरुओं के प्रवचन सत्संग होते हैं, गुरु अच्छी बातें बताते हैं, जो उसको उसकी गुरुओं की बात पे चलते हैं उसी को जैन धर्म कहते हैं।
जी,
जैन धर्म कोई अग्रवाल जैन समाज का बनियों का धर्म नहीं है, ये सभी जातियों का धर्म है।
जी,
जो गुरुओं की बात माने वो जैन धर्म है। और इस जैन धर्म के माध्यम से जब से मैं जनरल सेक्रेटरी बना हूँ सेक्टर पाँच छः का, तो हमारे यहाँ जो भी बाहर से दर्शनार्थी भाई आते हैं उनको रहने की व्यवस्था, खाने पीने की व्यवस्था, गुरुओं के दर्शनों के लिए जो आते हैं उनकी सेवा करते हैं।
जी।
उसके बाद आठ महीने साधु संत खुले काल में विचरण करते हैं। कोई भी साधु संत अलग अलग संप्रदाय के आते हैं तो वो आते हैं, दो दिन, दस, चार दिन, दस दिन रुक के चले जाते हैं एक दूसरे स्थान पर। तो उससे क्या करते हैं, जैसे हम जीव दया है, जैन स्थानक अपने महासचिव होने के नाते हम जैन समाज से जीव दया में पक्षियों को दाना डालते हैं, लाइब्रेरी चलाते हैं, जिससे कोई धार्मिक पुस्तक कोई पढ़ने वाला हो, पढ़ने का जिसको शौक हो,
अच्छा, ऐसे जो जैन सभा है हाँ। वो स्वास्थ्य के लिए भी कोई जी,
कैंप लगाते हैं। कोई कोई ब्लड डोनेशन का कैंप लगाते हैं, फिजियोथेरेपी का, ये कार्यक्रम बराबर समय समय पर करते रहते हैं।
अच्छा,
और जो कोई बच्चा लड़का लड़की संन्यास लेते हैं तो वो उसकी वो जो भी उसको दीक्षा जयंती दीक्षा बोलते हैं।
जी, जी,
जैन साधु संतों को जो बच्चा दीक्षा लेता है, दीक्षा भी बहुत बड़े बड़े कार्यक्रम हमने करवाए हैं।
जी।
तो जैसे कोई
एक वर्ष में कितने कार्यक्रम आप करवा लेते हैं इस तरह के?
हर साल चातुर्मास होता, हर साल होता, कोई ना कोई साध्वी का या साधु का चातुर्मास तो बराबर होता है, बारह महीने में चार महीने, और खुले काल में साधु संत आते रहते हैं।
हर साल चार पाँच। श्री भगवान जी, कोरोना काल अपने आप में बड़ा खौफनाक काल था। बहुत सी बंदिशें, बहुत से सोशल डिस्टेंसिंग, बहुत सा काम, इस दौरान बहुत सी संस्थाओं ने आगे बढ़कर काम किया, तो एस एस जैन सभा ने भी किया।
ना
इस दौरान उसकी गतिविधियां क्या रही?
जैसे कोरोना काल ये ये चालू हुआ, उसके दौरान हमने ऐसे जैन सभा के माध्यम से 2000 पैकेट डेली भोजन के बनवाए और अपने दो पुलिस स्टेशन के सहयोग से उनको वहाँ पहुँचाए।
जी।
और उसके बाद हमने मास्क बांटे, सैनिटाइज़र और सूखा भी, जो सूखा भोजन भोजन बनाने के लिए सूखी सामग्री होती है, वो भी हमने गरीब लोगों को वितरित की।
जी।
ये कोरोना काल में हमने काम बराबर किया, रेगुलर किया। जब गवर्नमेंट के आदेश हुए, अब किसी ने भोजन नहीं बांटना, किसी ने बांटना।
आप स्वच्छता अभियान प्रकल्प के संयोजक हैं। एक संयोजक होने के नाते आप स्वच्छता के लिए क्या-क्या कर रहे हैं, कौन-कौन सी जिम्मेदारियां हैं आपकी?
जैसे कि स्वच्छता अभियान का जो मैं संयोजक हूँ जी, ये उत्तर पश्चिमी ज़िले में हमारी पांच विधानसभा आती है, नरेला, भुआना, रोहिणी, रिठाला, बादली।
जी। जी।
तो हमने प्रत्येक पांच विधानसभा के अंडर में हमारे पैंतीस चालीस काउंसलर हैं। एक निगम पार्षद के पास एक निगम मंडल होता है, उस मंडल में हमने कार्यकर्ता को सारे विधानसभा में जोड़ रखा है और हम एक एक पॉइंट लेते हैं, सारे कार्यकर्ता एक जगह इकट्ठा होकर के हम स्वच्छता अभियान सफाई कार्यक्रम करते हैं।
जी।
उसमें
आप इतना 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 प्रचार करने के बावजूद स्वच्छता के लिए कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगता है कि लोग जो है अभी भी जागरूक नहीं हो रहे। अभी भी सड़कों पर देखिए मास्क बिखरे पड़े रहते हैं, पीपी किट्स के लोग सड़कों के किनारे फेंक देते हैं, इससे संक्रमण का और खतरा बढ़ जाता है। क्या आप महसूस करते हैं कि एक लोगों को जागरूक करने के लिए भाजपा कार्यकर्ताओं को घर घर जाना चाहिए?
ऐसा है जी, कितना भी प्रयास कर ले, जैसे जैजै कॉलोनी में तो हम सुनते थे, ये जो रोहिणी में हम रह रहे हैं ये भी कोई जैजै क्लस्टर से कम नहीं है, क्योंकि हम देखने में आता है लोग गाड़ी में बैठ के आते हैं, कूड़े की थैली लाते हैं, इधर उधर मुँह घुमा करके देखते, कोई नहीं देखता तो वो नीचे रख के चले जाते हैं।
जी। जी। जी।
जब तक आम नागरिक नहीं जगेगा, कार्यकर्ता कहाँ तक क्या कर पाएंगे। अब जैसे सुबह कर्मचारी आते हैं, एमसीडी के पास सैलरी नहीं देने के लिए कर्मचारी आते हैं, वो आकर के सुबह सुबह काम करते हैं, जबकि हम लोग सो के नहीं उठते।
जी।
तो वो आते हैं, गाड़ियाँ कोई हटाता नहीं, कोई सामाजिक आदमी बीच में आए गाड़ी हटवाए तो कर्मचारी सफाई कर देंगे, वरना तो ये गाड़ी के नीचे इकट्ठा करके चले जाते हैं।
आप श्री भगवान जी भारतीय जनता पार्टी से जुड़े हुए हैं, एक कार्यकर्ता होने के नाते आप अपनी सरकार को कितने अंक देना चाहेंगे, चाहे वो कोरोना काल हो, चाहे वो अर्थव्यवस्था का मामला हो, चाहे वो समाजशास्त्र की बात हो, या फिर पड़ोसी देशों से जितना भी टकराव चल रहा है उसे देखते हुए आपका क्या कहना है?
मेरा मानना ये है जी, जब से भारतीय जनता पार्टी का नेतृत्व, शीर्ष नेतृत्व आदरणीय नरेंद्र मोदी जी ने संभाला है और हमारी देश विदेश में भी भारत की एक ख्याति बढ़ी है, क्योंकि नरेंद्र मोदी जी का संकल्प है हर छोटी से छोटी जो भी सरकार की पॉलिसी है वो नीचे स्तर तक जाए।
जी।
वो भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ता जो मोदी जी की कोई भी प्रयास रहता है, कोई गरीबों तक वो बात जानी चाहिए।
तो श्री भगवान जी ने ये संदेश दिया है कि कोरोना काल में दलगत राजनीति से ऊपर उठकर लोगों को काम करना चाहिए, राजनेताओं को समन्वय से काम करना चाहिए, केंद्र और राज्य सरकार में तालमेल होना चाहिए। और साथ ही उन्होंने ये भी कहा है कि कहीं ना कहीं जागरूकता की कमी है, लोग अपनी जिम्मेदारियों का एहसास नहीं कर रहे हैं, वो कूड़ा लाते हैं, गाड़ियों में आते हैं, कूड़े के पैकेट सड़कों के किनारे फेंक देते हैं और या फिर नालियों में या नालों के सामने फेंक देते हैं। ये इससे संक्रमण फैलने का खतरा बहुत ज़्यादा है। तो मैं इस कार्यक्रम के माध्यम से आप सबको संदेश देना चाहता हूँ कि जब तक कोई दवाई नहीं तब तक कोई ढलाई नहीं, अपनी अपनी जिम्मेदारियों को समझे और इस दिल्ली को संक्रमण से बचाएं। तो श्री भगवान जी, स्टूडियो में आने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद, थैंक यू.